हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में, जहां हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स की। तो बेसिक इलेक्ट्रिकल में हम LC circuit के बारे में पढ़ा था हमने प्रीवियस लेक्चर में, और इस लेक्चर में उसके आगे बढ़ते हुए हम Series RLC circuit के बारे में पढ़ेंगे। तो बेसिकली LC circuit में हमने क्या पढ़ा था कि एक ये एल है और एक सी है, और हमने क्या किया है, इसको ऑलरेडी एक चार्ज करके रखा है, और ये बोला था कि इसका वीसी वोल्टेज बताओ वगैरह वगैरह हमने देखा था। और हमने क्या फाइनली देखा था कि ये भाई साहब ऑसिलेट कर रहे हैं, नहीं, नहीं ऐसे नहीं, ये यहाँ से कॉस के फॉर्म में ऑसिलेट कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि एनर्जी ट्रैप हो गई है इसलिए इसको टैंक सर्किट बोलते हैं। capacitor से inductor, inductor से capacitor, ऐसे घूमते हुए जा रही है एनर्जी, कभी इस तरह से, कभी इस तरह से, कभी इस तरह से, इस तरह से, तो ये कभी पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव निगेटिव, ये हमने देखा था। बट अभी हमने क्या किया है, LC के अलावा यहाँ पे एक रेजिस्टेंस भी जोड़ दिया है, ठीक है। तब कैसे सर्किट बिहेव करेगी ये हम इस वीडियो में समझेंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। तो हमें सेम वीसी का ग्राफ बनाना है, ठीक है, कैसे बनाएंगे देखते हैं। तो सबसे पहले इंट्यूटिव, ठीक है, अगेन वही दो तीन स्टेप जो है हमारे एनालिसिस के, इंट्यूटिव एनालिसिस, mathematical analysis और थोड़ा बहुत कंट्रोल सिस्टम के वैसे भी देखेंगे। I am not sure इस वीडियो में देख पाएंगे कि नहीं, बट नेक्स्ट वीडियो में तो हम श्योर देखेंगे कंट्रोल सिस्टम इसका बहुत ही मस्त है। सिंस uh, दो एनर्जी स्टोरिंग एलिमेंट है, सेकंड ऑर्डर का इक्वेशन आता है, ये हमने देखा था, बट यहाँ पे अब रेजिस्टेंस आ गया है तो थोड़ी सी चीजें और कॉम्प्लेक्स हो गई हैं, बट घबराने की बात नहीं है, हम अच्छी तरीके से इस चीज को सीखेंगे। तो अब यहाँ पे हमें इंट्यूटिवली क्या पता चल रहा है कि अगर ये रेजिस्टेंस नहीं होता, नहीं होता तो क्या होगा, ये भाई साहब तो कॉस के फॉर्म में आएंगे, ठीक है, ये ठीक है, कुछ तो कॉस के फॉर्म में आएगा। ओके, ये ऐसे रफली बना लिया, बट अब यहाँ पे रेजिस्टेंस है तो क्या होगा, तो ये कॉस के फॉर्म में क्यों आता था, क्योंकि capacitor से inductor, inductor से capacitor, energy से घूम रही थी टैंक सर्किट। बट अब सिंस यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है तो हमें क्या पता है, ये ये दोनों क्या LC energy स्टोरिंग एलिमेंट है, बट ये एनर्जी स्टोर नहीं करता है रेजिस्टेंस, ये एनर्जी डिसिपेट ही करता है सिर्फ। तो क्या होगा, साइकिल बाय साइकिल ये क्या होगा, एनर्जी डिग्रेड होती जाएगी। तो मेरा इंट्यूशन ये कहता है कि ये स्टार्ट तो यहीं से होगा, क्योंकि अगर t is equal to zero पे इनिशियल कंडीशन VC है तो ये VC से ये स्टार्ट होना चाहिए, ठीक है, VC zero rather, ठीक है, VC zero लिख देता हूँ, इनिशियली VC zero है ये, और ये यहाँ से नीचे जाएगा, नीचे जाएगा और नीचे जाते जाते कुछ एनर्जी लूज कर देगा ये वाया रेजिस्टेंस, ठीक है, और फिर ये कुछ इस तरह से, और फिर और लूज करेगा, और फिर और लूज करेगा, और ये इस तरह से डंप हो जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से waveform आना चाहिए, मेरे, मेरा इंट्यूशन ये कहता है। अब ये कितने cycle बाद डंप होगा, कैसे डंप होगा, आ, कैसे ये मरेगा कि और चलते जाएगा, ये सब भाई ये RLC के वैल्यूज पर डिपेंड करता है, थोड़ी कॉम्प्लेक्स है चीजें। बट इतना तो हमें समझ में आ रहा है कि ये जैसे जैसे जाते जाएगा, ये रेजिस्टेंस जब भी ये चार्ज होगा रेजिस्टेंस कुछ leak कर देगा, फिर जब भी inductor डिस्चार्ज होगा, capacitor चार्ज होगा, फिर से रेजिस्टेंस कुछ leak करेगा। तो ये leak करते करते ये, अब ये कुछ ऐसा भी हो सकता है कि ये ऑसिलेट ना भी करे, ये डायरेक्टली एक ही cycle में रेजिस्टेंस पूरा का पूरा leak कर जाए, है ना, ये भी हो सकता है। तो देखते हैं, मैथ से पूछते हैं भैया, हम तो तुक्का लगा सकते हैं, मैथ्स हमें सही जवाब देता है। तो मैथ्स क्या बोलता है कि सबसे पहले तो भैया आप ये लगा दो, अपना केवीएल लगा दो यहाँ पे। तो हमें क्या पता है, वीसी, सॉरी चेंज कर लेता हूं मैं, ठीक है। तो ये वीसी, वीसी मतलब कैप का वोल्टेज, वीसी जीरो उसका इनिशियल वोल्टेज, सिंपल है। तो VC minus VL minus VR is equal to zero, KVL लगा दिया, इधर से वीसी माइनस वीएल और माइनस, मैं देखो साइन अपोजिट लेता हूं, ठीक है, कुछ लोग इंटर करने वाला साइन लेते हैं, मैं एग्जिट वाला साइन लेता हूं, because मेरा ये मानना है कि ये जो वीसी जीरो है ये वोल्टेज प्रदान कर रहा है, ठीक है, वोल्टेज दे रहा है, तो इसका साइन प्लस होना चाहिए। ये लोग खाने वाले लोग हैं, वीएल प्लस से माइनस, ये लोड है यार, लोड वोल्टेज ड्रॉप करता है लूप का, तो इसलिए इसमें माइनस लिखता हूं, ये मेरा कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तुम लोग माइनस प्लस प्लस भी लिख सकते हो, इक्वल टू जीरो है, अल्टीमेटली माइनस कॉमन होके सेम ही चीज आनी है, ठीक है। तो अब वीसी पे तो हमें इक्वेशन ही लिखना है, माइनस वीएल, वीएल क्या होता है हमारे पास, L D I L by D T. अब I L क्या है, यस I L की डायरेक्शन ये है, ठीक है। अब वी आर क्या है, वी आर मैं लिख सकता हूं ये आई I L into R, ठीक है, ये वी आर है, I L into are, तो ये हो गया हमारे पास जीरो, ओके। अब देखो क्या है हमारे पास, वी सी, ठीक है, और इज इक्वल टू, या फिर मैं इसको माइनस ही लिखता हूं, रादर ऐसे, ठीक है, माइनस ही लिखता हूं। अब यहां पे हमको पता है ये क्या हो जाएगा, I L is equal to minus I C, ये हमने देखा था I L. अब आई सी क्यों माइनस है, क्योंकि आई सी की डायरेक्शन देखो ऐसे होती है, ठीक है। जब भी पॉजिटिव पॉजिटिव एंटरिंग पे हमेशा मैं करंट लेता हूं, तो ये आईसी का करंट इधर है, तो IC is equal to minus I L हो गया, ठीक है। अब मैं इक्वेशन में इसको पुट कर देता हूं तो ये प्लस हो जाएगा, तो L D I C by D T और प्लस आई सी इंटू are, ये इस तरह से आ गया।
अब देखो, अब VC plus L IC क्या लिख सकता हूं, C D V C by D T, तो ये C D two V C by D T square, ठीक है, प्लस आर ये डी आ, नहीं, यहाँ पे C D V C by D T ना, आई सी की जगह C D V C by D T is equal to zero. तो यहाँ से हमारा इक्वेशन बन के आ गया। इक्वेशन क्या आया, L C D two V C by D T plus R C D V C by D T plus V C is equal to zero. तो ये हमारे पास एक डिफरेंशियल इक्वेशन आ गया सेकेंड ऑर्डर का, ठीक है। ये हमें दिख रहा है ये क्या है, सेकेंड ऑर्डर का एक डिफरेंशियल इक्वेशन है। अब इसको एक और फॉर्म में लिख लेते हैं क्योंकि हमें ये यहाँ पे कुछ भी नहीं चाहिए होता है, तो ये डिवाइड बाई एलसी कर देते हैं इसको। तो ये D two V C divided by D T square है, ये डी टी स्क्वायर है, प्लस एल बाई सी, यहां से ये हो जाएगा, तो ये R by L, sorry R by L D V C by D T, ठीक है, और plus V C upon L C, ये आ गया हमारे पास जीरो। तो ये एक डिफरेंशियल इक्वेशन बन के आ गया इस सर्किट का, ठीक है, differential equation in second order, okay, second order differential equation है ये। अब सॉल्व कैसे करते हैं सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल, हमने देखा था सॉल्व करने के लिए क्या लिख सकते हैं, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन लिखते हैं। तो लिखो भाई कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन हम कैसे लिखते हैं, d बाई डी टी को हम क्या मानेंगे, d, ठीक है, d मानते हैं, डेरिवेटिव या कुछ भी ले लो। तो अब यहां से कैसे लिख सकते हैं, d square plus R by L D plus one upon L C, और ये वीसी लिख दो, वीसी तो बाद में जीरो होना ही है तो मैं अभी इसको हटा देता हूं, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो। अब इसका सॉल्यूशन कैसे आएगा, वो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से, किस क्या बोलते हैं उसको, श्रीधराचार्य रूल, याद है, तो ये हो जाता है, so D one D two is equal to minus B, B क्या है हमारे पास, R by L plus minus B square, B square minus four A C, तो ये फोर अपॉन एल सी, ठीक है, डिवाइडेड बाई टू ए, तो ए तो वन है तो ये टू, अब ये टू को भी इधर लेके जाता हूं, तो D one D two is equal to minus R upon two L plus minus, अब ये टू इधर तो टू एल हो गया और इधर <clears throat> रूट के अंदर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, तो फोर हो जाएगा तो क्या लिखूंगा मैं, फोर हो जाएगा तो अगेन स्क्वायर के अंदर टू हो जाएगा, तो आर अपॉन टू एल का होल स्क्वायर माइनस ये अगेन फोर फोर कैंसिल हो जाएगा वन अपॉन एल सी, ठीक है, ये सिंपल है, कर लेना खुद से।
अब देखो ये हमारे पास बहुत ही कुछ तड़का भड़का वाला है, तो इसको मैं किस फॉर्म में लिखता हूं, D one D two is equal to minus alpha plus minus alpha square minus omega square, ठीक है, ये इस फॉर्म में हम लिखते हैं इसको। तो जहां पे अल्फा क्या है, अल्फा है हमारे पास आर अपॉन टू एल, इसको मैंने बोल दिया ये अल्फा है, और ओमेगा क्या है, ओमेगा है हमारे पास one upon root under L C, ठीक है। ओमेगा तो हमें पता है ये क्या है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी होने वाली है सर, हमें प्रीवियस वीडियो से पता है ये ओमेगा, इसलिए आपने इसका नाम दिया है। और अल्फा का भी का, का, काफी इंपॉर्टेंस है अल्फा का भी, तो जो हम देखेंगे अभी नेक्स्ट क्या। अब देखो ये जो है दो रूट्स आए हैं, बट अभी भी हमको नहीं पता ये लेफ्ट हाफ प्लेन में है या राइट हाफ प्लेन में है, क्योंकि हमने ऐसे तो डिफाइन किया था प्रीवियस वीडियो में लेफ्ट हाफ प्लेन में पोल्स होंगे तो स्टेबल होगा, राइट हाफ प्लेन में होंगे तो अनस्टेबल होगा वगैरह वगैरह देखा था हमने, ठीक है, वापस से भी देख लेंगे, नो इश्यूज। बट यहाँ पे ये एक्चुअली दो, एक रूट माइनस है प्लस है, बट कौन सा ग्रेटर है कौन सा लोअर है हमें नहीं पता है, तो हमें केसेस मानने पड़ेंगे। तो सबसे पहले केस वन, तो केस वन में क्या है, सिंपल वाला केस जो लिखा है वही, मतलब alpha square is greater than omega square, ठीक है, ये केस वन है। केस वन का मतलब क्या है, आर अपॉन टू एल का square should be greater than one upon L C, ठीक है, तो ये हो गया। अब यहां इसको मैं और थोड़ा सा एक अपने लविंग फॉर्म में लिखना चाहता हूं जो मुझे पसंद आता है। वैसे इसके बहुत सारे फॉर्म्स है, क्योंकि इसी को इसमें कितने सारे परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बन जाएंगे यार लिखने के लिए, बट मुझे मुझे कौन से फॉर्म में याद रहता है मैं उस फॉर्म में लिख रहा हूं, ठीक है। तो ये हो जाएगा R square upon four L should be greater than one upon नहीं ये एल स्क्वायर है, एल सी, तो यहां से मैं एक एल और एक एल कट कर दूंगा, ठीक है। तो ये आर स्क्वायर है, तो एक आर को ऐसे ही लिखूंगा और एक आर को मैं नीचे ले आऊंगा। तो मैं कैसे लिखता हूं इस फॉर्म को, केस वन को मैं कैसे लिखता हूं, one upon four R C upon L by R, ये आर ऊपर जाके आर स्क्वायर होता है, ठीक है, should be greater than one. तो मैं इस फॉर्म में लिखता हूं। बोले यार इतना घुमा फिरा के इस फॉर्म में क्यों लिखा, देखो यार सोचो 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 क्यों लिखा, सोचो सोचो सोचो, आर सी क्या है सर, ये तो टाइम कांस्टेंट है, किसका, आरसी सर्किट का। एल अपॉन आर क्या है, अरे ये भी टाइम कांस्टेंट है, किसका, आरएल सर्किट का। तो मतलब मैंने क्या किया, RLC circuit को तोड़ने की कोशिश की आरसी सर्किट और आरएल सर्किट में। तो ये आरसी सर्किट ऊपर और आरएल सर्किट का टाइम कांस्टेंट नीचे, तो ऐसे थोड़ा सा फील आ रहा है आपको कि ये चल क्या रहा है, मतलब दोनों टाइम कांस्टेंट एक दूसरे में झगड़ने की कोशिश कर रहे हैं, फील आ रहा है थोड़ा, एक आरसी टाइम कांस्टेंट, एक L upon R time constant, दोनों टाइम कांस्टेंट एक दूसरे से थोड़ा बहुत फाइट करने की कोशिश कर रहे हैं। अब होगा क्या इस केस में, ये देखो, अगर ये कंडीशन मैच हो गई, अगर ये कंडीशन मैच हो गई मतलब कि आपके जो रूट्स हैं आर बताओ क्या है, अगर ये कंडीशन मैच हो गई मतलब alpha square should be greater than gamma omega square, मतलब ये क्वांटिटी पॉजिटिव और ये भी पॉजिटिव, मतलब सब कुछ रियल रियल वर्ल्ड चलने वाला है। तो रूट्स आर डिस्टिंक्ट या फिर roots are real and distinct, ठीक है, सिंपल है। तो कौन कौन से रूट्स आएंगे? आ, तो जो भी आएंगे रूट्स D1 D2 आएंगे ना, या फिर अल्फा अल्फा वन अल्फा टू मान लो, या कुछ भी मान लो, ठीक है। आ, तो यहाँ पे अल्फा और गामा तो ऑलरेडी मान लिए हैं, आ, तो P1 P2 लिखते हैं, ठीक है, पोल्स बोलते हैं उसको क्योंकि ये पोल्स हैं सिस्टम के। तो पोल्स क्यों हैं ये हमें लैप्लास वगैरह पढ़ेंगे तब समझ में आएगा कि इसको पोल्स क्यों बोलते हैं, ठीक है। ये जीरोस और पोल्स का कॉन्सेप्ट अलग है, मुझे नहीं पता ये कोर्स में हम पढ़ेंगे भी कि नहीं पढ़ेंगे या कब पढ़ेंगे, बट कुछ तो न्यूमरेटर आता है, न्यूमरेटर में चीजें जीरोस होती हैं और डिनोमिनेटर में पोल्स होती हैं, ठीक है, इतना ध्यान रखना। तो अब ये पोल्स है, तो ये डिनोमिनेटर में आता है, लैप्लास फॉर्म जब हम सॉल्व करेंगे तो ये डिनोमिनेटर में आएगा, या फिर मैं लैप्लास के फॉर्म में भी किसी वीडियो में इसको सेम सर्किट को सॉल्व करके हम देखेंगे जस्ट फॉर द प्रैक्टिस। तो ये पोल्स हैं सिस्टम के, तो अब इसका इसका जो सॉल्यूशन है वो क्या होता है, वीसी ऑफ टी ये होता है A one e to the power P one T plus A two e to the power P two T, ठीक है, सिंपल है। और ए वन ए टू हम कैसे निकालेंगे, इनिशियल कंडीशन से। और बोला सर बोल तो देते हो इनिशियल कंडीशंस, एक्चुअली कैसे निकालेंगे, तो देखो आ, आप क्या कर सकते हो, at t is equal to zero, ठीक है, वीसी का आपको पता है, वीसी जीरो वैल्यू पता है, तो वो पुट कर देना, तो यहां से एक इक्वेशन आ जाएगा। आ, क्या आएगा equation, A one plus A two is equal to VC zero, ठीक है, ये एक इक्वेशन आएगा। दूसरा इक्वेशन क्या करना है, डेरिवेटिव ले लेना, तो d by d t of VC of t, तो ये क्या आता है, आई नॉट अपॉन सी, तो आई नॉट का इनिशियल कंडीशन लिखना, ठीक है, तो ये यहां से क्या आ जाएगा, A one P one plus, और ये भी at t is equal to zero initial conditions पे, ठीक है, at t is equal to zero, तो यहां से A one P one plus A two P two is equal to I naught by C, ठीक है, ये आ जाएगा। तो आई नॉट भी हमें हमें पता है कि जीरो ही रहता है, ठीक है, इनिशियली नेचुरल केस में, ये Natural Response की अगर हम बात करें तो। तो ये दो इक्वेशंस हैं, दो अननोन है, क्योंकि आई नॉट भी पता है, सी भी पता है, वीसी जीरो भी पता है, ए वन ए टू नहीं पता है, पी वन पी टू पता है क्या, हाँ यार पी वन पी टू पता है ना, अभी तो निकाला हमने, तो पी वन पी टू क्या है ये, आ, तो पी वन है, पी वन मैं लिख देता हूँ, P one is equal to minus R upon two L प्लस, ठीक है, रूट अंडर ये क्या लिखूंगा, आर अपॉन टू एल का whole square minus one upon L C, ठीक है, ये लिखूंगा। और P2 क्या हो जाएगा, P2 is equal to minus R upon two L minus root under R upon two L का whole square minus one upon L C. तो अब देखो एक रूट क्या है, माइनस और उसमें कुछ प्लस। अब हमें पता है ये क्वांटिटी ग्रेटर है इस क्वांटिटी से, मतलब ये बड़ी क्वांटिटी और ये छोटी क्वांटिटी है, तो ये हमेशा पॉजिटिव रहने वाला है। तो मतलब हम minus R upon two L में कुछ तो हम प्लस करेंगे, मतलब इसकी क्वांटिटी क्या हो जाएगी, ओवरऑल छोटी हो जाएगी। तो ये P1 क्या है, ये छोटी क्वांटिटी है, तो ये P1 है हमारा, और ये left half of the plane आएगा बिकॉज ये निगेटिव होगा, ओवरऑल निगेटिव होगा। अब सिमिलरली ये निगेटिव नंबर में और हम निगेटिव जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये P2 क्या है, P2 थोड़ा दूर होगा, ठीक है, तो ये P1 पास होगा और P2 दूर होगा, तो इसको P1 को हम बोलते हैं डोमिनेंट पोल, ठीक है, और इसको बोलते हैं नॉन डोमिनेंट पोल। बोले ये क्या मजाक है सर, डोमिनेंट डोमिनेंट कौन था, बड़ा जो होगा वो डोमिनेंट है ना, छोटा वाला को डोमिनेंट क्यों बोल रहे हो, तो P2 बड़ा है, P2 डोमिनेंट होना चाहिए। अरे नहीं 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 भाई, P1 यहाँ डोमिनेंट है बिकॉज अगर आप सोचो एक दो टर्म ले लो, ये क्या है हमारे पास इक्वेशन VC ऑफ टी का A1 e to the power some P1, तो P1 मान लो P1 छोटा है, मतलब मान लो ये 1 है, ठीक है, मान लो अभी के लिए कि P1 1 है, plus A2 e to the power मान लो ये माइनस फाइव है, ठीक है, ये माइनस वन है, ये माइनस फाइव है, तो ये माइनस फाइव टी, ठीक है, ये दो term A1 A2 कुछ तो भी है। अब देखो ये दो टर्म्स, ये देखो ये P1 है और ये P2 है, तो अब बताओ P1 जल्दी डिके होगा या P2, मतलब ये बड़ा टर्म है, ये फास्ट डिके होगा, ठीक है, तो P1 देखो कैसे फ्लो होगा, ये आ, या फिर रेदर मैं इसी को ले लेता हूं, ठीक है, तो ये देखो ये P1 है, P1 सिर्फ माइनस टी है, तो ये क्या होगा, धीरे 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 डिके होगा, ठीक है। P2 जो है येलो से कर लेता हूं, ये क्या होगा, एकदम फास्टली डिके हो जाएगा, या फिर और फास्ट, फाइव टाइम ज्यादा फास्ट, ये एकदम ऐसे डिके हो जाएगा, ठीक है। तो बताओ इन दोनों का एडिशन करोगे तो कौन ज्यादा देर तक चलेगा, किस कौन कौन डिसाइड करेगा रिस्पॉन्स, ये है तुम्हारा P1 और ये है तुम्हारा P2, मतलब P2 तो तुरंत डाई आउट हो जाता है, P2 तो मर जाता है यार, ये तो इत, इतने ही टाइम पे कुछ तो टी वन टाइम तक मर जाता है, उसके बाद तो P1 ही चलते जाता है, है ना। तो ये दोनों को ऐड करोगे तो P1 dominate करेगा। तो P1 क्या है, P1 ये है, ठीक है। तो इसलिए जो पास वाला है वो डोमिनेंट होता है पोल, और जो दूर वाला है वो नॉन डोमिनेंट पोल होता है, ठीक है। समझ में आ गया। ये हमें कहां से पता चला, ये हमें रियल एंड डिस्टिंक्ट रूट से पता चला। बट यही एक केस है क्या, बोला नहीं ये तो एक केस नहीं है, सेकंड केस भी है। तो सेकंड केस क्या है, केस टू, उसमें क्या है, alpha square is equal to omega square. अब इसी को अपने लविंग फॉर्म में लिख लेना, आर अपॉन टू एल का whole square is equal to one upon L C, या फिर one by four R C upon L upon R, है ना। दो दो टाइम कांस्टेंट एक दूसरे से झगड़ा कर रहे हैं, is equal to one exactly, ठीक है। तो ये एग्जैक्ट है, दोनों ऑलमोस्ट सेम है, इसलिए वन लिखा है कुछ तो, ठीक है। तो अब देखो यहां से क्या आया, यहां से आएगा हमारे पास, अब अब हमें पता है कि जो रूट है वो क्या है, आ, जो P1 P2 है वो है हमारे पास minus alpha plus minus root under alpha square minus gamma square, ठीक है। तो अब alpha square is equal to gamma square है, मतलब ये पार्ट तो गया, तो रूट क्या होगा हमारे पास, सिर्फ माइनस अल्फा, ठीक है, सिर्फ माइनस अल्फा। अब हमें पता है कि जो माइनस अल्फा है वो माइनस ओमेगा के भी बराबर है, तो यानी कि ये आर अपॉन टू एल, या फिर इसको हम one upon root under L C भी लिख सकते हैं, है ना। दोनों दोनों पॉसिबल है, बिकॉज ये दोनों है तो equal, R upon two L is equal to one upon root under L C, ये दोनों इक्वल है, तो कुछ भी लिखो। तो यहां से क्या हो जाएगा, जो रूट आते हैं तो उसका सॉल्यूशन क्या आता है, तो ये VC of T is equal to ये आता है A one plus A two T. जब यहां पे क्या है, roots are real and equal, ठीक है, तो ये याद रखना, आ, ये यहां पे लिख देता हूं मैं। तो जब भी ये सिचुएशन आएगा, जब भी ये alpha square is equal to gamma square होगा, गामा नहीं ओमेगा स्क्वायर होगा, तो अल्फा और ओमेगा क्या है, यही तो यही तो है, तो ये ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा, roots are real and equal, ठीक है। तो roots are real and equal है तो क्या होगा, यहाँ VC of T is equal to A one plus A two T e to the power one upon root L C into T, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास सॉल्यूशन। अगेन इनिशियल कंडीशन से निकाल लोगे, नो इशू। जो एक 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 वीसी ऑफ टी जीरो, एक वीसी को जीरो, एक वीसी की इनिशियल कंडीशन से और एक उसको इस इक्वेशन को डेरिवेटिव लेके और फिर आप करंट की इनिशियल कंडीशन से निकाल लेना, ठीक है, ये हो जाएगा। तो अब इसका कैसा आता है ग्राफ, अब देखो ये भी कुछ एक्सपोनेंशियल ही है, ठीक है, आ, ये आपका माइनस है, है ना, ये माइनस है, सॉरी माइनस अल्फा माइनस, ये सब माइनस है, ठीक है। माइनस है मतलब ये क्या हो रहा है, डीके हो रहा है, टाइम के साथ डीके हो रहा है, तो ये टाइम के साथ कुछ तो डीकेइंग ग्राफ आएगा, ठीक है। तो ये भी एक डीकेइंग ग्राफ आएगा। अब इसको मैच करेंगे कि ये कितना डीके कैसे आएगा, तो विथ रिस्पेक्ट टू दैट, अब वहां पे देखो एक बड़ी वाली डोमिनेंट टर्म थी, याद है, डोमिनेंट टर्म जो कि बहुत ज्यादा डीके कर रही थी, तो वो ग्राफ को काफी स्लो कर दे रहा था, ये बहुत स्लो कर दे रहा है, बट यहाँ पे ग्राफ उतना स्लो नहीं होगा, यहाँ पे ग्राफ काफी फास्ट डीके होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे वो नॉन डोमिनेंट टर्म नहीं है, यहाँ पे एक ही टर्म है और उसके कारण से ही काफी फास्ट डीके होगा। तो ये ये सिस्टम आपका क्या हो जाता है, इसको हम इसको हम बोलते हैं क्रिटिकली डैम्प सिस्टम बोलते हैं, जिसका मतलब समझेंगे control system में हम समझेंगे इन सब का मतलब कि क्या होता है, ठीक है। अभी के लिए आपको बेसिक आइडिया दे रहा हूं, ठीक है। तो ये प्रीवियस ग्राफ से अगर कंपेयर करें तो प्रीवियस ग्राफ आपका कुछ ऐसा था, थोड़ा लंबा जा रहा था, उसको ओवर डैम्प सिस्टम बोलते हैं। ये सब हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में और अच्छे से। अब ये एकदम ही फास्ट जा रहा है, ठीक है, और ये एक्सपोनेंशियली डीके हो गया, ठीक है, विथ सम इनिशियल वैल्यू, ठीक है, जो कि है आपका वीसी, वीसी जीरो, ठीक है, वहां से। अब आपका जो तीसरा केस है, केस थ्री, वहां पे क्या होगा, alpha square is less than omega square, ठीक है, मतलब R upon two L square is less than one upon L C, है ना, ये आएगा। मतलब अगेन अपने लविंग फॉर्म में one by four R C upon L upon R, sorry not R, L upon R is less than one, ठीक है। तो अब ये कंडीशन अगर होगी तो क्या होगा, अब ये कंडीशन होगी तो क्या होगा, अब देखो हमारे पास रूट्स क्या है, P1 P2 जो रूट्स हैं वो क्या है, minus alpha plus minus root under alpha square minus omega square. अब क्या है, ओमेगा स्क्वायर बड़ा है अल्फा स्क्वायर कम है, मतलब रूट के अंदर क्वांटिटी क्या हो गई, निगेटिव, और रूट के अंदर निगेटिव क्वांटिटी मतलब क्या होता है, जे, ठीक है। तो मैं क्या कर दूंगा, माइनस जे को बाहर निकाल लूंगा और उल्टा कर दूंगा, ठीक है। तो P1 P2 क्या हो जाएगा, सिर्फ केस थ्री के लिए minus alpha plus minus j root under omega square minus alpha square, ठीक है, ये हमारा रूट्स आ जाएगा। अब इसको लिख भी देता हूं, minus R by two L plus minus j root under one upon L C minus R by two L का होल स्क्वायर, ठीक है, ये हमारे रूट्स हैं। तो ये क्या है, roots are complex conjugate, complex conjugate, ठीक है। और जब भी रूट्स कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट क्या होते हैं तो क्या होता है, ऑसिलेशन होता है, हमने प्रीवियस वीडियो में देखा था। बट यहाँ पे क्या ऑसिलेशन में डिफरेंस क्या होगा सोचो। वहाँ पे रूट्स जो थे LC circuit में वो क्या थे, कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट थे, but on the X, on the Y axis, on the imaginary axis, ठीक है। यहाँ पे क्या है, roots are complex conjugate and on the left half of the plane, ठीक है, लेफ्ट हाफ पे है, मतलब यहाँ पे नहीं है। अब रूट्स जो है वो यहाँ पे है एक्चुअली, बिकॉज एक minus R upon two L तो है, तो यहाँ पे minus R upon two L है, और इमेजिनरी एक्सिस में एक प्लस वाला और एक माइनस वाला, one upon L C minus ये, ये जो भी बड़ा सा टर्म है वो ये है। तो इस तरह से ये लेफ्ट हाफ प्लेन में है। तो अब क्या होता है, अब जो होता है, अब जो रिस्पॉन्स होता है वो कैसा होता है, तो कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट है मतलब कुछ तो ऑसिलेशन होगा, ठीक है। तो इसका रिस्पॉन्स कैसे लिखते हैं हम, प्रीवियस में रिस्पॉन्स कैसे, सिर्फ अगर इसको जीरो मान लो, इसको अभी के लिए जीरो मान लो, ठीक है, नहीं है, तो प्रीवियस केस से, से हमने क्या सीखा है कि, अ, VC, VC of T is equal to some A, या बड़ा वाला ए लेता हूं क्योंकि वो ए भी हमने काफी सॉल्व करके लिखा था, याद है, A cos of, uh, omega T और प्लस फाई, है ना, A cos of omega T plus phi लिखा था, ठीक है। और ओमेगा क्या था, ओमेगा इज इमेजिनरी पार्ट था, ठीक है। ओमेगा ये, ये प्रीवियस केस से बता रहा हूं, ये ओमेगा प्रीवियस ओमेगा, ये अभी करंट वाला ओमेगा मत सोचना, ठीक है, करंट वाला ओमेगा आपका दूसरा है, ये जे, जे दूसरा है, ये इमेजिनरी पार्ट से आता है एक्चुअली। अब देखो इसी फॉर्म में, बट वहाँ पे क्या था, ये जो टर्म थी रियल टर्म थी नहीं, बट रियल टर्म के कारण क्या होता है, अब, अब याद करो कॉस कहाँ से आया, कॉस आता है आपका e to the power j theta plus e to the power minus j theta और डिवाइडेड बाई सम टू, या फिर हमने मल्टीप्लाई डिवाइड तो हम एनी टाइम कर सकते हैं। तो जो भी टर्म है उसके कारण से e to the power e to the power आता है, तो अब ये प्लस माइनस था इसके कारण ये आया, अब ये भी तो है तो इसके कारण से भी क्या आएगा, e to the power some R by two L आएगा ना, है ना, जो कि एक्चुअली अल्फा होगा, ठीक है। तो ये e to the power term extra आएगा, समझ में आ रहा है, तो इसके कारण e टू द पावर का एक एक्स्ट्रा टर्म आएगा। तो इसका एक, मैं इसको पूरा सॉल्व नहीं कर रहा हूं, बट, अ, यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक एक्स्ट्रा टर्म आपकी आ जाएगी, ठीक है, क्योंकि ये एकदम एविडेंट दिख रहा है मुझे कि यहाँ से एक एक्स्ट्रा टर्म आ रही है, तो ये आ जाएगा e टू द पावर, सबसे पहले एक तो कांस्टेंट आएगा बड़ा वाला क्योंकि वो काफी सॉल्व करने के बाद आता है, e टू द पावर, अब ये P1 P2 का ये, ये रियल पार्ट मान लो और ये इमेजिनरी पार्ट मान लो, ठीक है। तो ये, आ, इसका P P P1 या P2 कोई भी, इसका रियल इंटू टी, ठीक है, जो कि minus R upon two L हमें दिख रहा है, कॉस ऑफ, ठीक है, ओमेगा क्या है, इमेजिनरी पार्ट, ठीक है, तो P का इमेजिनरी पार्ट इंटू टी, ठीक है, प्लस फाइव, ठीक है, ये इसका सॉल्यूशन आएगा। तो ये जो इसका ओमेगा है ना वो उतना बड़ा होगा, वन अपॉन एल सी और दिस दिस होल, ये इसका पूरा, तो फ्रीक्वेंट, तो इसका शेप कैसे आएगा वो देख लेते हैं, ठीक है। अगेन ए एंड फाई आप क्या इनिशियल कंडीशन से निकाल सकते हो, ठीक है, वो दो, एक एक वीसी को मान के जीरो और एक dv by dc dvc by dt को जीरो मान के, ठीक है। तो अब देखो सिर्फ कॉस का क्या होता है, सिर्फ कॉस का, सॉरी सिर्फ कॉस का ऐसे आएगा, ठीक है, और ये क्या है, एक कुछ तो डिकेइंग टर्म है, ठीक है, तो ये ऐसे जाएगा, ठीक है। तो अब इसके साथ इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कुछ इस तरह से आता है, ये इन्वेलप बन के आता है, ठीक है, ये इन्वेलप बन के आता है। तो ये इन्वेलप एक्चुअली कैसा रहता है, ये इस तरह से, ये इन्वेलप रहेगा और ये भी एक इन्वेलप रहेगा, ठीक है। पॉजिटिव निगेटिव दोनों साइड आएगा, क्योंकि पॉजिटिव नंबर को निगेटिव से भी मल्टीप्लाई करेंगे तो वो नंबर क्या हो जाता है, निगेटिव। तो आपका रिस्पॉन्स कुछ इस तरह से बन के आएगा, ये ऐसे, ठीक है, और ये धीरे धीरे जीरो जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये इस तरह से ये रिस्पॉन्स आता है वीसी ऑफ टी का और ये जीरो का, sorry time with respect to time, ठीक है। तो ये ये exponential term e to the power minus R by two L into T, और ये आपका कॉस का जो इमेजिनरी टर्म है वो डिसाइड करेगा, और फ्रीक्वेंसी कौन डिसाइड करेगा, ये आपका फ्रीक्वेंसी डिसाइड करेगा, ठीक है, ये बड़ी सी टर्म, तो ये आपका बड़ा सा टर्म जो है वो आपका फ्रीक्वेंसी हो गया, ओके। तो फ्रीक्वेंसी क्या है, ओमेगा, ओमेगा लिख देता हूं, omega is equal to one root under one upon L C minus R upon two L का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये फ्रीक्वेंसी हमें पता चल गई, सब पता चल गया, मतलब तीनों केस के लिए हमने अच्छे से इसको सॉल्व करके देख लिया है। और लेट मी थिंक कुछ बचा तो नहीं है, अब बचा तो बहुत कुछ है जो कि नेक्स्ट वीडियो में आएगा, इसका एक जनरलाइज सॉल्यूशन हम देंगे ताकि हम बहुत इजीली ये सब चीजें सॉल्व कर पाए और प्रीवियस नॉलेज से काफी कुछ हम गेन कर पाए। अगेन ये अगर फास्ट है बहुत, अगर, अगर इसी ग्राफ को थोड़ा गंदा करता हूं, ठीक है, होप सो ये समझ में आ गया। अगर ये अगर हमने बहुत फास्ट कर दिया ऐसे या ऐसे, तो सोचो ये ये यहीं के बाद आके सही हो जाएगा। मतलब डिकेइंग टर्म जितना फास्ट होगा, ये रियल पार्ट जितना डोमिनेंट होगा कह सकते हो, उतना ये जल्दी डीके होगा और जल्दी स्टेबल होगा, ठीक है। तो स्टेबल सिस्टम जब हम बनाते हैं ना, तो ये हम चाहते हैं जल्दी से डीके हो जाए। तो बोलना सर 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 ये भी तो काफी जल्दी डीके, तो मतलब खतरनाक वाला डीके हो रहा था, और ये तो भैया बहुत देर से, मतलब इसमें तो ऑसिलेशन आने की संभावना ही नहीं है। तो ये सभी देखो, ये तीनों सिस्टम स्टेबल हैं, case one, case two, case three तीनों स्टेबल है क्योंकि तीनों लास्ट में डीके हो जा रहे हैं। बट पहला और दूसरा नॉन ऑसिलेटरी है और जो तीसरा है ये ऑसिलेटरी है, ठीक है। तो मतलब अब दिखने में लग रहा होगा कि ये ऑसिलेटरी वाला गंदा है, ठीक है, क्योंकि ऑसिलेट होके जा रहा है, बट एक्चुअली में ऐसा है नहीं। एक्चुअली में जब हम देखेंगे, आगे पढ़ेंगे, तो हमें थोड़े बहुत ऑसिलेशन चाहिए सिस्टम को फास्ट करने के लिए, ठीक है, थोड़ा सा फास्ट डीके करने के लिए हमें सिस्टम को चाहिए। बोला सर आप पहले ये बताओ, आपको फास्ट डीके चाहिए या डीके करना ही नहीं है? मतलब आपको कैप, आप पहले तो बोल रहे थे, पहले तो बड़ा बोल रहे थे कि आपको एल और सी में चार्ज ट्रैप करना है, ठीक है, चार्ज ट्रैप करके रखना है, इसको डीके ही नहीं होना चाहिए। अब बोल रहे हो कि हमको डीके करवाना है जल्दी से, तो यार देखो ये एप्लीकेशन पे डिपेंड करता है। अगर हमें Oscillator बनाना है, ठीक है, Oscillator बनाना है, तो हमें डीके वीके नहीं चाहिए भाई, हमें बस घूमते हुए चाहिए, ठीक है, डीके नहीं चाहिए, ठीक है। बट Oscillator बनाने के लिए हम आर उसमें तो लगाएंगे नहीं, ठीक है। अगर हमने आर लगाया है तो वो ऑसिलेट कर ही नहीं सकता, मतलब वो सस्टेन्ड ऑसिलेशन नहीं कर सकता, वो डैम्प ही करेगा, क्योंकि आज नहीं तो कल वो रेजिस्टेंस सारा चार्ज लेके उसको डैम्प कर देगा, ठीक है, उसको डंप कर देगा, यहाँ का लूप का जो वोल्टेज है, वीसी वोल्टेज है, वो सब जीरो कर देगा, करंट भी जीरो कर देगा, ठीक है, अल्टीमेटली यही होने वाला है। तो RLC circuit में जो हम पढ़ते हैं वो पढ़ते हैं कि कितनी जल्दी डैम्प होगा सिस्टम, कितनी देर से डैम्प होगा सिस्टम, और यही ओवरऑल control system का थ्योरी कहता है। यहाँ पे तो एलसी है तो इसलिए हमें चीजें नहीं समझ में आ, बट बेसिक एम्पलीफायर हो गया। अगर आप एम्पलीफायर्स पढ़ोगे या और भी कोई अदर फीडबैक सिस्टम पढ़ोगे, उसमें ये सब चीजें काफी मायने रखती हैं कि सिस्टम कितनी जल्दी स्टेबल हो रहा है, कितनी देर से हो रहा है। तो ये सब चीजें हम आगे एनालॉग डिजाइन में तो बहुत है, बट इसका बेसिक यहीं से स्टार्ट होता है कि एक सेकेंड ऑर्डर सिस्टम है, और सेकेंड ऑर्डर सिस्टम मतलब दो पोल का सिस्टम है, और ये यहाँ पे तो एनर्जी स्टोरिंग एलिमेंट्स है, यहाँ पे डिले भी एक हो सकता था। डिले जरूरी नहीं कि एक inductor से है, सपोज दो capacitor भी हो सकते थे, यहाँ पे दो capacitor भी हो सकते थे, ठीक है, तो भी ये सेकंड ऑर्डर सिस्टम बन जाता और inductor हटा दिया तो, ठीक है। तो there are various types of circuit, तो हम हर किसी के बारे में कमेंट नहीं कर सकते, बट इसमें यही ध्यान रखना है कि तीनों केस को अच्छे से समझ लिया ना तो भाई uh, आगे जो है अगर आप कितना भी हाई फंडू सर्किट पढ़े एनालॉग में ना, ये सब चीजें आपको एकदम मक्खन लगेंगी, मक्खन, ठीक है। तो होप सो आपको वीडियो समझ में आया होगा। और यस यस जाते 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 करंट बता दो, current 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 through inductor, ठीक है। अब हमें पता है फ्रॉम आवर प्रीवियस नॉलेज कि अगर ये कॉस है वोल्टेज तो करंट क्या होगा, साइन होगा, क्योंकि उसी का डेरिवेटिव करते हैं ना, C D V C by D T. तो साइन के फॉर्म में होगा कुछ तो भी, कांस्टेंट पॉइंट से मैं सॉल्व कर नहीं रहा हूं, तो ये साइन के फॉर्म में होगा, तो ये इस तरह से ऐसे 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 ऐसे, ठीक है, ये करंट है, ठीक है। और आईसी ड्रॉ करना है तो जस्ट इसका उल्टा ड्रॉ कर लो, ठीक है, ये हो गया हमारे पास आईसी, ठीक है। IC is equal to minus IL हम ये कहा था, तो ये आईसी है और ये आईएल है, ठीक है, सिंपल है। चलो फिर आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम थोड़ा सा आ, इसका इसमें जो जनरलाइज चीजें हैं वो पढ़ेंगे, डैम्पिंग फैक्टर क्या है और एग्जैक्टली क्या क्या सिचुएशंस हैं और जनरलाइज फॉर्म में हम इसको कैसे लिख सकते हैं, क्वालिटी फैक्टर के बारे में हम जानेंगे, सर्किट का क्वालिटी फैक्टर क्या होता है, ठीक है। तब तक के लिए बने रहो मेरे चैनल से। अगर पसंद आ रहे हैं मेरी वीडियो तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो इस चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day, bye bye, take care.